Hello guys, welcome back to my channel web study. Last video में आप सभी ने इतने ज़्यादा अच्छे कमेंट्स करे, इतना ज़्यादा मोटिवेट करा। मैं बहुत ज़्यादा कोशिश कर रही हूँ कि मैं जल्दी जल्दी वीडियोस बना के डालूँ सो that ये बुक हम जल्दी कंप्लीट कर पाएँ, ये चैप्टर जल्दी कंप्लीट कर पाएँ। तो इस वीडियो में आज हम क्वेश्चन जो स्टार्ट कर रहे हैं that is thirty two, क्योंकि लास्ट वीडियो में हमने ऑलरेडी थर्टी वन तक कर लिया था। तो let's start with question thirty two. Question में क्या दिया है? The length of a rectangle is twice its breadth, यानी कि एक रेक्टेंगल की बात कर रहे हैं जिसकी लेंथ उसके ब्रेथ की दुगनी है। If the length is decreased by half of ten centimetre, now this is very confusing. बच्चा यहाँ पर बहुत कंफ्यूज होगा कि ये क्या लिख रहे हैं, मतलब क्या लिखा क्या है ये। बट ये बहुत ही सिंपल चीज़ लिखी है कि हाफ ऑफ टेन, टेन का हाफ क्या होता है फाइव, तो यहाँ पर बोले किससे डिक्रीज हो रही है, पाँच से डिक्रीज हो रही है। तो बहुत सिंपल चीज़ को बहुत घुमा के लिखा है सो that students क्या हो जाए, कंफ्यूज हो जाए। तो यहाँ पर ये चीज़ से कंफ्यूज नहीं होना है। Then क्या लिखा है, and the breadth is increased by half of ten, वही सेम चीज़ फाइव से इंक्रीज हो रही है, ठीक है। If the area is rectangle is increased by five centimetre more than seventy, this इस क्वेश्चन को जितना ये लेंदी था नहीं उतना बना दिया लैंग्वेज की वजह से। तो यहाँ पर क्या बोल रहा है, increased by five more than seventy, seventy से पाँच ज़्यादा, seventy five. Okay, find the length of the rectangle. Question is very easy, बहुत ही सिंपल है, बट बहुत कॉम्प्लिकेटेड लैंग्वेज में पूछा गया है। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि क्या है क्वेश्चन, ठीक है। क्वेश्चन कौन सा है, question number is thirty two, right. तो यहाँ पर क्वेश्चन में क्या बोला है कि they are talking about a rectangle, right. एक रेक्टेंगल है, एक क्या है, रेक्टेंगल है, उसकी लेंथ ब्रेथ, ठीक है। लेंथ क्या है, लेंथ है ब्रेथ की दुगनी, ब्रेथ अगर हम एक्स ले तो लेंथ है दिस, ठीक है। और एरिया की बात हुई है, ठीक है भाई, एरिया की बात हुई है, ठीक है। If length is decreased by, पहले आपको इतनी चीज़ बता दी तो यहाँ से एरिया आपका क्या निकल जाता है, two x square, length into breadth, easy. फिर बोला आपसे कि if the length is decreased by five, अगर लेंथ आपका इतना है और जो कि डिक्रीज हो गया है पाँच से, एंड उसकी ब्रेथ जो है वो क्या हो गई है, इंक्रीज हो गया पाँच से, तो उसका एरिया जो है ना वो सेवेंटी फाइव से क्या होता है, इंक्रीज हो जाता है। जो एरिया है वो कितने से इंक्रीज हो जाता है, सेवेंटी फाइव से, ठीक है। ये चीज़ उन्होंने बोली है। तो अब इसमें कुछ घबराने वाली बात है, आपसे बोला क्या है, find the length of rectangle, ठीक है भाई, इसकी लेंथ निकाल लो रेक्टेंगल की। तो यहाँ कुछ डरने वाली बात थोड़ी है, लेंथ हमें सब चीज़ दे रखी है। हम क्या करते हैं, इसको इसकी इक्वेट कर देते हैं, length into breadth, right. Length into breadth करोगे तो यह आपका क्या आ जाएगा, टू एक्स स्क्वायर, ठीक है। देखो ये चीज़ सॉल्व करने का बहुत इजी तरीका है, अगर आप एक बार इससे फिर एक बार इससे फिर एक बार इससे फिर एक बार ऐसा ना करना चाहो। देखो ये इससे इंटू होगा तो ये एक क्वाड्रेटिक बन जाएगा, राइट। तो ये तो किसी और से नहीं होगा ऐड, और ये अगर इससे आप इंटू करो तो ये माइनस साइन हो जाएगा और ट्वेंटी फाइव आ जाएगा। क्लियर है ये चीज़? ये चीज़ क्लियर है। अब आप क्या करो, इसको इससे करो और इसको इससे करो, ये कितना होगा टेन एक्स और ये माइनस फाइव एक्स, तो plus ten x minus five x क्या आएगा, plus five x which will equals to this. थोड़ा सा दिमाग लगा के समझने की ज़रूरत है मैंने क्या करा, ठीक है। ये बस मैं आपको बता रही हूँ कि आप इक्वेशन कैसे इजी कर सकते हो, मतलब अपना कैलकुलेशन बचाने के लिए, ठीक है। ओके फाइन, तो यहाँ से आपका ये चीज़ कैंसिल हो जाएगी, राइट। तो फाइव एक्स क्या आ जाएगा, यहाँ से हंड्रेड आ जाएगा, विच मीन्स आपका एक्स क्या आ जाएगा, ट्वेंटी आ जाएगा। अब पूछा क्या था क्वेश्चन में, लेंथ पूछी थी, क्या पूछा था, लेंथ पूछी थी, find the length of the rectangle. तो लेंथ क्या हो जाएगी, लेंथ क्या हो जाएगी, ब्रेथ की क्या हो जाएगी, दुगनी हो जाएगी, दुगनी हो जाएगी तो ये क्या होगी, फोर्टी सेंटीमीटर, ठीक है, forty centimetre which is option B. Easy था, कुछ इतना डिफिकल्ट था, कुछ रोने वाली बात थी इसमें नहीं ना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या दिया है, next question is question thirty three, the area of rectangle. Now the area of rectangle, again they are talking about rectangle, ठीक है। एरिया ऑफ रेक्टेंगल जिसकी whose one side is a, अच्छा एक साइड उस रेक्टेंगल की ए है और उसका एरिया क्या है, two A square. What is the area of square? अब स्क्वायर की बात करी, मतलब information they are giving of rectangle and they are asking about square कि having one of the diagonal of the square is as a side. What is the area of a square having one of the diagonals of the rectangle as a square? Okay, पहले यहाँ पर आपको क्या करना है, क्वेश्चन को डिकोड करना है। आपसे बोला है देयर इज अ रेक्टेंगल, एक रेक्टेंगल है, ठीक है, एक रेक्टेंगल है और बोला है कि उसकी एक साइड तो ए है, अनदर साइड नहीं दी और डायरेक्ट एरिया दे दिया। अब पूछा कि वो जो रेक्टेंगल था उसका जो डायगोनल है ना, जो डायगोनल है वो डायगोनल एक स्क्वायर की साइड है, तो बताओ उस स्क्वायर का एरिया क्या होगा। बहुत इजी क्वेश्चन, इतना इजी क्वेश्चन क्यों दिया इन्होंने। तो ये है क्वेश्चन थर्टी थ्री, ठीक है। उन्होंने बोला, क्वेश्चन ने बोला कि रेक्टेंगल है, ठीक है, यहाँ पर भी क्या है, रेक्टेंगल है, ठीक है। रेक्टेंगल में उन्होंने एक साइड दी है, सपोज करो that it is length, length आपको दी है ए, एरिया दे दिया, मतलब ब्रेथ नहीं दी, मतलब ब्रेथ नहीं दी, एरिया दे दिया उन्होंने, एरिया दिया है Two A square. अब यहाँ पर एक चीज देखो, ये एरिया किसके इक्वल होता है, length into breadth, A into breadth, A into breadth होता है ना, तो यहाँ से ब्रेथ क्या निकली आपकी, टू ए निकली। सो दैट हम इन दोनों को इंटू करेंगे तभी तो ये चीज बनेगी, तभी तो ये रिजल्ट बनेगा। क्लियर है ये चीज, क्लियर है? यहाँ पर जो मैं समझाना चाहती थी, इतना करने की जरूरत नहीं थी, आपको डायरेक्टली पता चलना चाहिए था एरिया का टू ए स्क्वायर है, लेंथ ए है, तो ब्रेथ टू ए होगा तभी तो इंटू करके एरिया आएगा। क्लियर है चीज? ओके। अब उन्होंने क्या बोला, ये जो रेक्टेंगल आपका बना है ना, ये जो आपका रेक्टेंगल बना है, ये रेक्टेंगल जिसकी एक साइड टू ए है एक साइड ए है, तो इसका डायगोनल क्या होगा, यहाँ पर पाइथागोरस थ्योरम लगाओगे, लगाओगे पाइथागोरस थ्योरम, तो Pythagoras A square plus four A square, तो फाइव ए स्क्वायर बनेगा। अंडर रूट जब लोगे तो क्या आएगा, under root five A square तो हट जाएगा और ए आ जाएगा, ये इसका डायगोनल आ गया। अब ये जो डायगोनल है वो मेरा जो स्क्वायर है ना, जो मेरा स्क्वायर है जिनके बारे में बात करें, जिनका एरिया निकालना है, उस स्क्वायर की ये साइड है, उस स्क्वायर की ये साइड है, और स्क्वायर का एरिया निकालना है, और स्क्वायर का एरिया निकालना है तो एरिया का फॉर्मूला होता है साइड स्क्वायर। दैट मीन्स अगर मैं इसका स्क्वायर करूंगी तो मेरा एरिया निकलेगा which will be five A square. और ये जो मेरा ऑप्शन है ये ऑप्शन डी में दिया है। क्लियर है ये चीज़, समझ में आई आप सभी को? एक बार ध्यान से देख लो, बहुत ईजी चीज़ है। बस आपको जो क्वेश्चन में बोला, मैं हर बार आपको यही चीज़ बोलती हूँ, जो क्वेश्चन में बोला वही करो, क्वेश्चन में जो बोला है वही करोगे तभी आंसर निकलेगा। बिकॉज ऐसा तो वो आंसर निकालने के लिए बोलेंगे नहीं जिसके बारे में आपको इन्फॉर्मेशन नहीं दी हो, तो सारी इन्फॉर्मेशन क्वेश्चन में ही होती है, राइट। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन थर्टी फोर। क्वेश्चन थर्टी फोर है the sum of the length and the breadth of a rectangle is six centimetre. Okay, एक रेक्टेंगल के लेंथ और ब्रेथ का सम दे रखा है, that is six centimetre. A square is constructed such that one of its side is equals to the diagonal. अब एक ऐसा स्क्वायर बनाया उन्होंने जिसको, जिसका एक साइड जो है, स्क्वायर की एक साइड जो है वो किसके इक्वल है, डायगोनल के इक्वल है, और किसके डायगोनल के, रेक्टेंगल के डायगोनल की। तो ये चीज क्लियर है। यहाँ पर हमें अगेन वही चीज करी है, एक रेक्टेंगल दिया है, उसकी लेंथ ब्रेथ नहीं दी, बट उन दोनों का सम दे रखा है विच इज सिक्स, और बोला है कि स्क्वायर, अब उसी को यूज करके, उसके डायगोनल को यूज कर करके हमने एक क्या बनाया है, स्क्वायर बनाया है, राइट, एक स्क्वायर बनाया है equals to the diagonal of rectangle, ठीक है, जिसकी डायगोनल की, मतलब रेक्टेंगल के डायगोनल का जो, uh, लेंथ थी that is equals to the side of the square. If ratio of area of square और rectangle is five is to two, the area of square is. अब यहाँ पर क्या करा, आपको रेशियो दे दिया, किसका रेशियो दे दिया, स्क्वायर और रेक्टेंगल के, स्क्वायर और रेक्टेंगल के एरिया का। गलती से इनको अलग-अलग मत ले लेना, मतलब ये वाला रेक्टेंगल ये वाला स्क्वायर नहीं। यहाँ पर देखो पहले नाम किसका दिया, पहले स्क्वायर का दिया, which means five is the ratio of squares area and two is of rectangle, right. तो area of the square, area क्या होगा स्क्वायर के, ठीक है, ये निकालना है आपको। तो हम कैसे करेंगे ये क्वेश्चन की आंसर हमें निकालना है थर्टी फोर, राइट। तो देखो यहाँ पर चीज़ें लेट कर लो कि जो आपका स्क्वायर, जो आपका रेक्टेंगल है उसका लेंथ एल है, ब्रेथ बी है, और जो आपका स्क्वायर बन रहा है वो उसका क्या है, एस है। ठीक है, तो यहाँ पर अगर आप साइड निकालोगे किसकी, स्क्वायर की, तो कैसे निकालोगे, under root of L square plus B square, तभी तो निकलेगा पाइथागोरस थ्योरम लगा के। तो ये चीज़ क्लियर है, ये क्या निकल गया आपका एस। तो अगर आप अंडर रूट हटाना चाहते हो सो that आपकी कैलकुलेशन जो है वो ईजी हो जाए, तो अंडर रूट हटा दोगे। ठीक है, ठीक है, ये हमारे पास एक चीज़ आ गई। अब उसने ये एक इन्फॉर्मेशन दी थी हमें, फर्स्ट इन्फॉर्मेशन यही दी थी कि जो रेक्टेंगल है उसके डायगोनल से, जिसकी डायगोनल का लेंथ है वो हमारा क्या है, स्क्वायर की साइड है। ठीक है, ये इन्फॉर्मेशन यूज करके हमसे इतना निकल गया। सेकंड इन्फॉर्मेशन क्या दी थी, सेकंड इन्फॉर्मेशन दी थी हमें कि उनकी एरिया का रेशियो, स्क्वायर के एरिया का रेशियो और रेक्टेंगल के एरिया का रेशियो क्या है, फाइव इज टू टू है। स्क्वायर का एरिया क्या होता है, एस स्क्वायर होता है। रेक्टेंगल का एरिया क्या होता है, एल इंटू बी होता है, एल इंटू बी होता है। क्या होता है, L into B, length into breadth. तो हम यहाँ एल इंटू बी डाल देंगे। क्लियर है ये चीज़? ओके। अब स्क्वायर, साइड स्क्वायर क्या होता है, एरिया होता है। अब side square which is S square किसके इक्वल है, L plus L square plus B square के इक्वल है। ये चीज क्लियर है, किसके इक्वल है, L square plus B square, B square के इक्वल है। तो यहाँ से आप एक इक्वेशन बना सकते हो, यहाँ से आप एक इक्वेशन बना सकते हो। क्या यहाँ से क्या इक्वेशन बनेगी, यहाँ से इक्वेशन बन जाएगी आपके कि इस चीज को आप फर्दर एक और वे में लिख सकते हो। अगर आपने पढ़ा होगा कि देखो five by two equals to L square plus B square by L by two. ठीक है, तो अब आप यहाँ पर अलग से देखो, क्या देखना है, यहाँ पर आपको देखना है कि एल प्लस बी का होल स्क्वायर क्या होता है, L square plus B square plus two L B, A plus B का होल स्क्वायर वाली बात कर रही हूँ मैं। ठीक है, ठीक है, अब हमें निकालना क्या है एल स्क्वायर प्लस बी, तो मैं क्या करूंगी, टू को टू एल बी को इधर ले जाऊंगी तो ये क्या बन जाएगा, एल प्लस बी का whole square minus two L B. अब मैंने ऐसा क्यों करा, रीजन क्या है ऐसा करने के लिए, मेरे को रेक्टेंगल के दोनों साइड्स का सम दे रखा है which is equals to what, क्या सम दिया था, सिक्स दिया था। ये सब मेरे को गिवन है, इतना मेरे को इन्फॉर्मेशन गिवन है, तो मैं यहाँ पर यूज कर सकती हूँ। तो मैंने इसको कैसे लिख लिया, कैसे लिख लिया, एल प्लस बी का होल स्क्वायर, तो एल प्लस बी सिक्स है, सिक्स का होल स्क्वायर कितना आ जाएगा, thirty six, minus two L B आ गया, टू एल बी, और यहाँ नीचे क्या है, एल बी है।
इतनी इंफॉर्मेशन पता चल गई, राइट? इतनी चीज़ क्लियर है यहाँ से, ठीक है। अब यहाँ पर मैं इसको सॉल्व जब करूंगी तो देखो फाइव एल बी और यहाँ पर फोर एल बी माइनस में, तो यहाँ प्लस में हो जाएगा, तो five plus four seven L B आ गया, क्लियर है चीज़। और यहाँ पर कितना है, थर्टी सिक्स एल बी है, राइट, थर्टी सिक्स है। यहाँ पर क्या है, थर्टी सिक्स, राइट। तो बट यहाँ पर हमने एक गलती कर दी कि हमने जब टू को मार्क करा तो टू को सिर्फ इससे करा, यहाँ पर थर्टी सिक्स से भी तो होगा, तो ये क्या हो जाएगा आपका seventy, seventy two, right. Clear है ये चीज़, ठीक है। तो यहाँ पर सेवेंटी टू हो गया। यहाँ पर हमने क्या करा था, फाइव एल बी और यहाँ पर फाइव प्लस फोर नाइन होगा। ध्यान से करना, कैलकुलेशन गलत नहीं होनी चाहिए। तो यहाँ से मेरा एल बी कितना आ गया, एल बी मेरा आ गया एट। क्लियर है ये चीज़, समझ में आई? जल्दीबाजी करने के चक्कर में मेरी तरह गलत मत करना। फाइव बाई टू है तो यहाँ पर टू जाके इससे भी इंड होगा, इससे भी इंड होगा, फाइव प्लस फोर नाइन होगा and two into this will be seventy two. यहाँ से एल, एल बी आपका एट आ गया, एल बी एट आ गया, विच मीन्स एरिया क्या आ गया आपका, एट आ गया। सी अगर यही चीज़ देखो, यही चीज़ हमें यूजफुल है, यही चीज़ हमारी हेल्प करेगी, यही चीज़, ये चीज़ देखना, ये चीज़ नहीं भूलना। यहाँ पर हमारे पास क्या क्या है, यहाँ पर हमारे पास क्या क्या है, यहाँ पर हमारे पास एल बी है, एल बी हमारा सिक्स है, तो सिक्स क्या हो जाएगा, देखो मेरे को एट दी एंड निकालना क्या है, मेरे को निकालना है क्या, साइड स्क्वायर, ये निकालना है मुझे, ठीक है। ये वाली चीज़ देखो, इसमें फोकस डालो, आपको यहीं से मिलेगा। अगर आपको ये मिल गया तो ये किसकी इक्वल है, साइड स्क्वायर के इक्वल है, तो एट दी एंड आपका मेन फोकस क्या रहेगा, L square plus B square को निकालना, राइट। तो ये चीज़ देखो, ये चीज़ अगर मैं यहाँ लिखूँ एल प्लस बी का होल स्क्वायर मा equals to L square plus B square plus two L B, मेरे पास एल बी है, एल प्लस बी है सिक्स, थर्टी सिक्स हो जाएगा ये, ठीक है। इसको इधर लाऊं तो ये माइनस में होगा, एल बी मेरा आ गया एट, एट इंटू टू कितना होगा, सिक्सटीन होगा, और यहाँ से मेरा L square plus B square निकल जाएगा, ठीक है। तो ये कितना निकला, ट्वेंटी, दैट मीन्स मेरी side square which is area of, which is what. अच्छा आपने ये सब चीज़ नहीं देखी तो दोबारा एक्सप्लेन कर देती हूँ, सॉरी माय मिस्टेक। यहाँ पर आपको ये फॉर्मूला ही ध्यान रखना है, ठीक है, ये फॉर्मूला आपको ध्यान रखना है। आपका मेन फोकस क्या रहेगा, L square plus B square को निकालना, बिकॉज वो निकालोगे तभी आपका क्या निकलेगा, साइड स्क्वायर निकलेगा, which is area of square, ठीक है। एट द एंड आपका फोकस क्या है, एरिया ऑफ द स्क्वायर निकालना, राइट। तो ये जब चीज आपने देखी तो यहाँ पर आपको क्या क्या है, यहाँ पर एल प्लस बी है, एल बी है, आपका ये निकल जाएगा, ठीक है। आपने इस इक्वेशन में ये पुट करा तो यहाँ से आपका L square plus B square निकला, which is twenty, which is side square, which is area of your square. Clear ये चीज? तो ये आपका जो ऑप्शन सही है दैट इज ऑप्शन ए, ठीक है।
क्लियर है ये चीज़? ओके, इसमें थोड़ा सा आपको दिमाग लगाना है। Next question is, a rectangle has 20 centimeter as its length and 200 centimeter square as its area. ठीक है, रेक्टेंगल की बात कर रहे हैं, लेंथ दे रखी है, एरिया दे रखे है, ब्रेथ इजीली निकालोगे विच इज 10। ठीक है, if the area is increased to, okay, यहाँ पर मैं आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ बता रही हूँ जो मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में भी बताया था, इंक्रीज्ड टू और इंक्रीज्ड बाय में अंतर है। इंक्रीज्ड टू मतलब कि आपका एरिया यहाँ तक इंक्रीज हुआ है, मतलब अगर आपको one, one, one by fifth बता रखा है which is six by fifth, तो आपका यही इंक्रीज्ड एरिया है। ठीक है, अगर आपको इंक्रीज्ड बाय बोला होता तो आपके पहले वाले एरिया प्लस उसमें ये वाला एरिया होगा। ठीक है, नेक्स्ट चीज देखते हैं। अब आपका एरिया जो है इंक्रीज कर दिया है इतना टाइम्स। ठीक है, the original area by increasing its length only, then the perimeter of rectangle is so formed is. अच्छा, पहले क्वेश्चन समझते हैं। रेक्टेंगल दे रखी है, लेंथ दे रखी है, एरिया दे रखी है, ब्रेथ इजीली निकालोगे। अब बोला कि उसका एरिया इंक्रीज कर दिया उसने, इतने से एरिया इंक्रीज करा है, तो बताओ अगर हम सिर्फ उसकी लेंथ को बढ़ाएँगे तो उसका PERIMETER कितना बढ़ेगा? सिर्फ उसकी लेंथ को बढ़ाएँगे, ब्रेथ को कांस्टेंट रखेंगे तो उसका PERIMETER कितना बढ़ेगा? क्लियर? तो देखते हैं करके क्वेश्चन में, पहले क्वेश्चन नंबर क्या है, आंसर है आपका 35। आपसे बोला है रेक्टेंगल की ही बात करी गई है। ठीक है, तो पहली चीज क्या दिया है, length, breadth, area, right. Okay, तो पहले उसकी लेंथ जो थी that is, that was, uh, 20 centimetre, area आया था उसका 200, which means this into this करेंगे तभी तो दिस आएगा, तो 220 को 10 से इंटू करोगे तभी ये आएगा, बिकॉज क्या होता है एल इंटू बी होता है। ठीक है, अब बोला उसकी एरिया जो है कितने से इंक्रीज करा गया है, five, sorry six by five से इंक्रीज किया गया है। किसको, एरिया को, राइट, एरिया को किया गया है। तो 40 into six which means 240 इसका न्यू एरिया है। ब्रेथ को कांस्टेंट अगर हम रखें तो लेंथ इंक्रीज हुई है इतनी, विच मीन्स लेंथ कितने से इंक्रीज हुई है, अगर अभी तो क्वेश्चन में नहीं बोला है, स्टिल हम निकालना होता तो कितने से इंक्रीज की गई है, तो ये आपका कितना निकलता, 20% इंक्रीज की गई है। ठीक है, 20% इंक्रीज की गई है। अब बोला गया है कि PERIMETER, ठीक है, एरिया निकाल दिया, PERIMETER PERIMETER, PERIMETER बोला है कि then the perimeter of the rectangle कितना होगा, कितना होगा? PERIMETER क्या होता है? Two into L plus B, L plus B क्या है? थर्टी फोर है, तो आपका PERIMETER कितना आएगा? सिक्सटी एट आएगा। तो बहुत ज़्यादा इजी क्वेश्चन था, कुछ बोला ही नहीं था। बट अगर हम खुद से ऐड ऑन करें, मैं बोलूँ अगर आपसे कि PERIMETER में कितना इंक्रीज आया है, तो आप क्या निकालोगे? सिक्सटी, और अब कितना हो गया आपका? सिक्सटी एट, तो इंक्रीज कितना आया? इंक्रीज कितना आया आपके PERIMETER में? इंक्रीज आया है आपका फोर्टी बाई थ्री, इतना इंक्रीज आया है। क्लियर है ये चीज़? क्लियर है? ओके। और अगर इसको मिक्स्ड फ्रैक्शन में लिखना होता, अगर इसको इसी को, इसी को मिक्स्ड फ्रैक्शन में लिखना होता तो आप कैसे लिखते? थर्टीन और ऐसे, ये आपका बनता मिक्स्ड फ्रैक्शन। क्लियर है ये चीज़? ओके, सो ये था क्वेश्चन थर्टी फाइव। हम लास्ट क्वेश्चन करेंगे which is question thirty six. Thirty six में क्या दिया है? A rectangle has thirty centimetre as its length and seven twenty centimetre square as its area. Okay, same question, एक रेक्टेंगल दिया है, उसका लेंथ दिया है और एरिया दिया है, ब्रेथ इजीली निकलेगी। Its area is increased to this time its original area by increasing only length. Okay, आपसे क्या बोला? वही सेम क्वेश्चन, रेक्टेंगल दिया है, थर्टी centimetre as its area दिया है, सॉरी लेंथ दिया है और एरिया क्या है? सेवन ट्वेंटी है। तो बताओ अगर उसका एरिया हम इंक्रीज करें इतने से which is five by four, तो उसका ओरिजिनल एरिया, तो उसका ओरिजिनल एरिया इन, तो इस its original area by increasing length, अगर हम सिर्फ लेंथ को इंक्रीज करके उसका, अ, एरिया इंक्रीज करेंगे तो उसका न्यू PERIMETER क्या होगा? तो ये same as it is question है जो हमने अभी करा है। तो मैं बोलती हूँ कि ये आप करके लाओगे होमवर्क में और आंसर अपना कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखना। हम ये क्वेश्चन करेंगे नेक्स्ट वीडियो में, आप, मैं आपको बताऊंगी कि आपने सही किया या नहीं। Thank you so much guys for watching this video. For more such videos please do like, share and subscribe my channel.